Hello students, I am Manoj Sonkar और थिंकर की सीरीज में आज जो थिंकर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो हैं georg simmel. बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंकर हैं। हर बार ये जो थिंकर हैं इनसे सवाल आता ही आता है। बहुत सारे डिफरेंट एग्जाम्स में यहां से सवाल पूछे जाते हैं। georg simmel, इनका जन्म 1858 को हुआ है और 1918 को इनकी डेथ हुई है। ठीक, फाउंडिंग फादर भी ये कहे जाते हैं, ठीक, क्योंकि इन्होंने क्या कौन सा साइंस दिया है, इन्होंने फॉर्मल Sociology को सपोर्ट किया है। georg simmel एक जर्मन सोशियोलॉजिस्ट हैं। ज्यूज पेरेंट्स है, इनके पेरेंट्स जो थे वो ज्यूज थे। ठीक, he rejected earlier existing theory, organistic theory of Comte and Spencer. जितने भी थिंकर्स ये मानते हैं कि सोसाइटी एक ऑर्गेनिज्म की तरह है, ये उन सारी थ्योरीज को रिजेक्ट करते हैं। He has developed his own theory and he thinks that society is a web of patterned interaction. ठीक, तो georg simmel ये मानते हैं कि सोसाइटी क्या है, सोसाइटी पैटर्न्ड इंटरेक्शन का एक जाल है, वेब है। ठीक, तो यहूदी वंश में ये पैदा हुए हैं, जर्मन समाजशास्त्री रहे हैं। 1858 को इनका जन्म हुआ था, 1918 को इनकी मृत्यु हुई। और कॉम्ट और स्पेंसर के जो जैविक सिद्धांत थे, ठीक, कि सोसाइटी एक जीव की तरह है, उसको इन्होंने रिजेक्ट किया, उसकी आलोचना करते हैं, खारिज करते हैं। और इन्होंने कहा कि समाज क्या है, समाज एक प्रतिमानित अंतःक्रिया का जाल है। बहुत अच्छी तरह से याद रखिएगा, society according to Georg Simmel क्या है, एक जाल है, प्रतिमानित संबंधों का जाल है। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर आप georg simmel जैसे सारे के सारे थिंकर्स और आप चाहते हैं कि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो, तो इस ग्रुप का हिस्सा जरूर से बन जाइए। ठीक, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए या व्हाट्सएप ग्रुप भी जो है seven eight three eight five one seven double eight four, इस पे आप मैसेज कर सकते हैं, मुझे अपना नाम और प्लेस और लिख सकते हैं कि I want to join WhatsApp group और सेंड कर सकते हैं। ठीक, इस नंबर पे कॉल मत कीजिएगा। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये क्यूआर कोड है, इसको स्कैन कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप का हिस्सा बन जाइएगा। He believed that task of sociology is to study form of interactions. ये क्या कहते हैं कि समाजशास्त्र का कार्य क्या है, इन अंतःक्रियाओं के रूपों का अध्ययन करना। देखिए बहुत स्पेसिफिक कर दिया इन्होंने। ये कहते हैं कि समाजशास्त्र का कार्य केवल अंतःक्रियाओं के रूपों का अध्ययन है, यानी study of forms of interaction. कितने तरह के इंटरेक्शन होते हैं उसी का अध्ययन करने के लिए ये समाजशास्त्र में कहते हैं। सोसिएशन, सोसिएशन क्या है? जब हम किसी से इंटरेक्ट करते हैं, जब हम किसी से संपर्क में आते हैं तो हम क्या बनाते हैं, समूह का निर्माण करते हैं।
एसोसिएशन का मतलब है समूह का निर्माण करना। याद रखिएगा स्टूडेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार ये सवाल पूछा गया है। फॉर्मेशन ऑफ ग्रुप, ग्रुप से मतलब है, फॉर्मेशन ऑफ ग्रुप से मतलब है इनका association. Georg Simmel did not believe that society can be viewed as a thing और एज अ ऑर्गेनिज्म। ठीक, तो georg simmel ये नहीं मानते कि समाज जो है हर्बर्ट कॉम्ट और स्पेंसर की तरह एक वस्तु या एक जीव के रूप में है। ये कहते हैं society is an intricate web of multiple relationship between individuals. कैसे बना हुआ है समाज? व्यक्तियों के बीच कई संबंधों का एक जटिल जाल से बना हुआ है समाज, जो निरंतर एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, who are in constant interaction with one another, हमेशा निरंतर आपस में अंतःक्रिया करते हैं, बातचीत करते हैं। ठीक है, मतलब इंटरेक्शन को ही ये सोसाइटी मानते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, दो लोगों के बीच में जो इंटरेक्शन होता है उसी से क्या बनता है, एसोसिएशन बनता है, फॉर्मेशन ऑफ ग्रुप। ग्रुप तब तक नहीं बनेगा जब तक आप एक दूसरे से इंटरेक्ट नहीं करेंगे। क्लियर? ये बात याद रखिएगा। ऑर्गेनिज्म थ्योरी को ये रिजेक्ट करते हैं, जैविक सिद्धांत की ये आलोचना करते हैं। ठीक, according to him society is nothing more than all individuals who constitute constitute it. उनके अनुसार समाज क्या है? सभी व्यक्ति, जो समाज में व्यक्ति हैं उन्हीं से समाज बना हुआ है, और जो व्यक्ति हैं they, they form groups of different sizes and these we have to study these different sizes of group. ये कहते हैं कि जो अलग-अलग लोग हैं वो अलग-अलग आकार के समूह का निर्माण करते हैं। लोगों से समाज बनता है और लोगों से ही क्या बनता है, अलग-अलग आकार के समूह बनते हैं। जब दो लोग मिलकर के ये समूह बनाते हैं तो इसको ये कहते हैं डायड। जब तीन लोग मिलकर के ये समूह बनाते हैं तो इसको ये कहते हैं ट्रायड। ठीक, और इसी तरह से सो ऑन। ठीक, तो जब दो लोग, दो व्यक्ति मिलकर के समूह बनाते हैं, अंतःक्रिया करते हैं, तो वो युग्म कहलाता है। जब तीन लोग अंतःक्रिया करते हैं, आपस में समूह बना लेते हैं, तो वो क्या बना, क्या कहलाता है, त्रिक कहलाता है। इस तरह से ये कहते हैं कि ग्रुप बड़े होते जाते हैं, बड़े होते जाते हैं, बड़े होते जाते हैं, इस तरह से बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन, बड़े-बड़े एसोसिएशन बन जाते हैं। इसी फॉर्मेशन से क्या बनता है, समाज बनता है। ये इसको क्या कहते हैं, एसोसिएशन कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। ठीक, इन्होंने फॉर्मल Sociology को सपोर्ट किया है। फॉर्मल Sociology क्या होती है और दूसरा Sociology जो होता है वो सिंथेटिक Sociology होती है। फॉर्मल Sociology कहता है कि Sociology का सब्जेक्ट मैटर सीमित है। जैसे ये कहते हैं कि इंटरेक्शन की स्टडी ही क्या है, Sociology. Sociology के अंदर केवल इंटरेक्शन की ही स्टडी होगी, different different type of interaction.
georg simmel और लियोपोल्ड वॉन वाइस इस थ्योरी के सपोर्टर हैं। Georg Simmel, Leopold von Weiss, ठीक है। और सिंथेटिक समाजशास्त्र क्या है, जिसके संस्था, जिसके जिसके supporter Auguste Comte, Emile Durkheim, Max Weber, ये सब, वो कहते हैं कि भैया Sociology बहुत सारे साइंसेस से मिलकर के बना हुआ है। ये कहते हैं कि नहीं, बहुत सारे डिफरेंट साइंसेस से नहीं मिलकर के बना है, इसका केवल एक ही काम है, अंतःक्रिया, अंतः संबंधों, लोगों के बीच में संबंधों का अध्ययन करना, उसी को ये क्या कहते हैं, औपचारिक समाजशास्त्र कहते हैं। ठीक है, चलिए सोशल टाइप्स का कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया है, सामाजिक प्रकार। ये कहते हैं समाज के भी बहुत सारे प्रकार होते हैं, अलग-अलग लोग अलग-अलग तरह से प्रक्रिया करते हैं। In the study of society Georg Simmel made an attempt to understand whole range of social types. इनके लिए सोशल टाइप्स क्या है? जो स्ट्रेंजर है वो सोशल टाइप है, जो मीडिएटर है वो सोशल टाइप है, जो पुअर है वो सोशल टाइप है, जो रिच है वो सोशल टाइप है, जो मिडिल क्लास है वो सोशल टाइप है। इन्होंने इसको सोशल टाइप का नाम दिया है। A social type become a type because of his her relations with others. वो दूसरों से कैसे रिलेटेड है, इस प्रकार से एक टाइप बन जाता है। Who assign a certain position to this person and have certain expectation of him or her. समाज के अध्ययन में georg simmel ने अजनबी, मध्यस्थ, गरीब, मध्यवर्गीय, उच्च वर्गीय जैसे सामाजिक लोगों को सामाजिक प्रकार के रूप में परिभाषित किया है। एक सामाजिक प्रकार दूसरे के साथ उसके संबंध, मतलब जैसे स्ट्रेंजर है, स्ट्रेंजर का हमारे समाज के साथ क्या संबंध होता है, हम उससे अनजान होते हैं, लेकिन धीरे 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 कई सालों में वो समाज का सदस्य बन जाता है। समझ गए? यानी पहला प्रकार उसका क्या था, स्ट्रेंजर। स्ट्रेंजर एक तरह का प्रकार है जो हमारे समाज के बारे में नहीं जानता, जिसको हमारा समाज नहीं जानता है, लेकिन जब वो काफी समय तक रहने लग जाता है, हमारी जान पहचान बन जाती है, हमारे संबंध बन जाते हैं और वो स्ट्रेंजर नहीं रहता है। ठीक उसी प्रकार से ये मीडिएटर बताते हैं। मीडिएटर कौन होता है? जब दो लोग झगड़ा हो रहा होता है दोनों के लोगों के बीच में, तो एक बंदा आ जाता है जो दोनों के बीच में सुलह कराता है, उसको हम क्या कहते हैं, mediator. Mediator is also a type. ठीक, रिलेशनशिप का एक टाइप है जो अलग तरह से रिलेटेड है, जो दोनों से रिलेटेड है और उन दोनों के बीच में मध्यस्थता करा रहा है। इसी तरह से गरीब है, इसी तरह से अमीर है, तो ये इनको क्या कहते हैं, सोशल टाइप कहते हैं, सामाजिक प्रकार कहते हैं। इन्होंने रोल ऑफ कॉन्फ्लिक्ट भी बताया है। ये कहते हैं समाज में केवल सहयोग ही नहीं बल्कि संघर्ष की भी बहुत अहम भूमिका होती है। Georg Simmel has in all his work stressed both the connection as well as the tension between individual and society. ये कहते हैं इंडिविजुअल और सोसाइटी के बीच में हमेशा टेंशन बनी रहती है।
georg simmel ने अपने सभी कार्यों में व्यक्ति और समाज के बीच संबंध और तनाव दोनों पर बल दिया है। According to Simmel, empirically, that is in real life, no society can exist with absolute harmony. ये कहते हैं कि वास्तव में, वास्तविक जीवन में कोई समाज इस दुनिया के अंदर नहीं है जो पूर्ण सामंजस्य के साथ मौजूद हो। ठीक है, संघर्ष होंगे ही होंगे, ऐसा कोई समाज है ही नहीं जो कि जहां पर कि कोई संघर्ष ना हो रहा हो। कॉन्फ्लिक्ट ये कहते हैं इज एन एसेंशियल पार्ट, ये कहते हैं बहुत जरूरी है कॉन्फ्लिक्ट और कॉम्प्लीमेंट्री पार्ट है ऑफ कॉन्सेंसस और हार्मोनी इन सोसाइटी। अगर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा तो हार्मोनी और सहयोग भी आपस में लोग नहीं करेंगे। ये कहते हैं कि संघर्ष समाज में सहमति और सद्भाव का एक आवश्यक और पूरक पहलू है। अगर संघर्ष नहीं होगा तो हम सहमति के बारे में कैसे समझेंगे, हम सद्भाव के बारे में कैसे समझेंगे? यानी संघर्ष है तो सद्भाव है, संघर्ष है तो सहमति है। जब आप दो लोग एक दूसरे से लड़ेंगे नहीं तो शांति का मतलब क्या होगा? फिर तो शांति ही शांति अगर रहेगी तो कोई मतलब शांति का कैसे समझेगा? ठीक है, georg simmel ये कहते हैं, यानी कि जहां पर शांति है वहां पे संघर्ष है, जहां पे संघर्ष है वहां पे शांति है। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर अभी तक आपने पेपर वन की क्लासेस नहीं देखना शुरू की हैं तो देखना शुरू कर दीजिए स्टूडेंट्स, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप नेट जेआरएफ क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आपको पेपर वन की क्लासेस भी देखना चाहिए और ये जो ग्रुप मैं आप लोगों को बता रहा हूं ये ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो अपना नाम और प्लेस मेरे number seven eight three eight five one seven double eight four पर आप भेज दीजिएगा और लिख दीजिएगा कि I want to join your group और मैं ज्वाइन करा दूंगा। ये क्यूआर कोड दिया हुआ है, अगर इसको आप स्कैन कर लेते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप को भी स्कैन कर लेते हैं। मॉडर्निटी के बारे में भी इन्होंने एक्सप्लेन किया है, आधुनिकता क्या होती है। तो इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं जो कि आधुनिकता में चाहिए होती हैं, जरूरत होती है, विशेषताएं बताई हैं इन्होंने मॉडर्निटी की। याद रखिएगा मॉडर्निटी के important features according to Georg Simmel, आधुनिकता की विशेषताएं। सबसे पहली विशेषता है कि मॉडर्निटी हमेशा सिटी लाइफ में होती है। ये कहते हैं शहर से ही उत्पन्न होती है आधुनिकता, आधुनिकता शहरों में बसती है, ये कहते हैं। मनी जो है वो इंपॉर्टेंट मीडियम है in with exchange of relationship in city, ठीक। और स्यू जेनरेस है, ये अपने आप उत्पन्न हुआ है मुद्रा। मुद्रा ऐसा माध्यम है जिसके माध्यम से विनिमय संबंध स्थापित होते हैं, ये कहते हैं। ये कहते हैं मनी केवल एक मुद्रा नहीं है, मनी समाज में इंटरेक्शन को जन्म देता है। ये कहते हैं मॉडर्निटी का बहुत इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट है रैशनलाइजेशन। रैशनलाइजेशन, युक्तिकरण आधुनिकता का बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत प्रमुख विशेषता है, ठीक है, याद रखिएगा। Very important characteristics of modernisation, rationalisation को ये मानते हैं। Market is a place where most of economic exchange take place in modern society. बाजार वह स्थान है जहां अधिकांश आर्थिक आदान प्रदान होते हैं आधुनिक समाज के अंदर, ठीक है स्टूडेंट्स। और इन्होंने मनी का भी कॉन्सेप्ट दिया है, धन, मनी।
Simmel explored the social and psychological aspect of money beyond its economic function. ये कहते हैं कि जो पैसा होता है उसके आर्थिक कार्यों से परे और भी सामाजिक कार्य होते हैं और मनोवैज्ञानिक कार्य भी होते हैं। He argued that money act as a social force that influence relationship, power dynamics and individual behavior. ये कहते हैं कि जो पैसा होता है, जो धन होता है, वो सामाजिक शक्ति के रूप में कार्य करता है, जो हमारे रिश्तों में शक्ति की गतिशीलता और व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करता है। एक, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से कैसे रिश्ते रखेगा, कैसे संबंध रखेगा, उस व्यक्ति के पास कितना पैसा है, इस पर भी निर्भर करता है। यानी संबंध भी निर्धारित करता है money. Money according to Simmel plays key role in mediating social interaction. ये कहते हैं कि पैसा जो है सामाजिक संबंधों के में मध्यस्थता करने के महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पैसा आपसे कितने लोग संपर्क में रहेंगे, कैसा संपर्क में रहेंगे, आपके पास कितना पैसा है, इस पर निर्भर करता है, georg simmel कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, इन्होंने सोशियोलॉजी ऑफ स्पेस भी बताया। इन्होंने बोला कि समाज का स्थान का भी अपना एक समाजशास्त्र होता है। जैसे आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो वहां पे उस तरह के उस ग्रामीण मानदंड और ग्रामीण मूल्यों के हिसाब से बिहेव करते हैं। ठीक, रूरल एरिया में होते हैं तो आप रूरल एरिया की अपनी एक नॉर्म होती है, अपनी एक वैल्यू होती है। अर्बन एरिया की अपने नॉर्म होती है, अपनी वैल्यूज होती हैं। उसी को इन्होंने क्या कहा है, सोशियोलॉजी ऑफ स्पेस कहा है। आप ऑफिस के अंदर होते हैं तो उसके अपने नॉर्म्स होते हैं, अपने वैल्यूज होते हैं। आप फैमिली में होते हैं तो उसके अपने नॉर्म्स होते हैं, अपने वैल्यूज होते हैं। यानी ये कहते हैं कि social interaction are shaped by physical space. ये कहते हैं कि जो हमारे जो सामाजिक संबंध होते हैं, सामाजिक अंतःक्रिया होती है, वो भौतिक स्थान से प्रभावित होती है। जिस तरह के भौतिक स्थान में आप होते हैं उसी तरह की आपकी सामाजिक क्रिया हो जाती है। जिस तरह के फिजिकल स्पेस में आप होते हैं उसी तरह का आपका सोशल इंटरेक्शन हो जाता है। तो स्टूडेंट्स, अगर आप इसी तरह से पूरी की पूरी सोशियोलॉजी पढ़ना चाहते हैं तो आप क्लास को एनरोल कर लीजिए। पेड क्लासेस का अभी एनरोलमेंट बहुत सस्ते में चल रहा है। अगर आप अभी एनरोल करते हैं तो आपको भारी डिस्काउंट मिल सकता है। और इस चैनल को लाइक जरूर से कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलते रहें। अब मैं आप लोगों के लिए एक होमवर्क छोड़े जा रहा हूं। होमवर्क है alliance theory in kinship studies is associated with which of the following scholar. रिश्तेदारी अध्ययन में अलायंस थ्योरी निम्नलिखित में से किस विद्वान से संबंधित है, किसने दिया है अलायंस थ्योरी, ठीक है, ये आपको बताना है। ठीक है स्टूडेंट्स, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और शेयर जरूर से कीजिएगा इस लेक्चर को अगर आप चाहते हैं कि और भी मैं इस तरह के इंपॉर्टेंट थिंकर्स के वीडियो लेकर आऊं, क्योंकि इनके व्यूज पर ही निर्भर करता है कि मैं इतनी मेहनत करूं। बहुत मेहनत लगती है एक थिंकर के लिए वीडियो बनाने में, तो आपका फर्ज भी बनता है कि आप इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें। Thank you very much students, all the best, bye bye.